दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि How I Topped Diploma दोस्तो मैंने एक कम्मुनेटी पर एक पोस्ट भी अपलोड की थी जिसमें मैंने बताया था जिसमें मैंने एक मेरा निउज़ पेपर में नाम आया था और आप इदर स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि मैंने डिपलोमा जो Topped किया था तो मेरा निउज़ पेपर में भी नाम आया था तो दोस्तो यहाँ पर डिपलोमा मैंने Mechanical से किया है और दोस्तो मैं Topper रहा था डिपलोमा का First Year का Second Year का और Third Year का भी यहाँ पर मैं जो मेरा यह था यह all over था मतलब डिपलोमा में जितनी भी branch होती है mechanical, civil, electrical, जितनी भी branch होती है मैं पूरा सभी का टॉपर था university का दोस्तों यहाँ पर हम यह बात करेंगे कि डिपलोमा में कैसे मैंने पढ़ाई की थी आपको डिपलोमा में कैसे पढ़ाई करनी चाहिए कि आप एक अच्छा स्कूर कर पाएं तो चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू कर लेते हैं यार उससे पहले एक request है अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर वीडियो की latest notification मिलेगी सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हम ये बात कर लेते हैं कि मैंने अपनी पढ़ाई कैसे की थी देखो डिपलोमा first मैं सबसे पहले एक चीज बता देता हूँ मैं जब 10th में था तो मैं seriously बता रहा हूँ मैं 10th जो मैंने की है मैं 10th में CBSC Board से थी लेकिन 10th में CGPA थी वो इतनी अच्छी नहीं थी लेकिन दोस्तों अगर आप 10th में 12th में एक normal student रहे हो ना तो आप ऐसा बिलकुल भी मत सोचिए कि आप डिपलोमा में या आप polytechnic में चाहे mechanical से कर रहे हो civil से किसी भी ब्रांज से कर रहे हो आप अच्छा नहीं कर सकते हो मैं आप कुछ चीजें बताऊँगा जिस तरह से अगर आप पढ़ोगे तो आप अच्छा कर पाऊगे देखो मैं अपनी कुछ चीजें बताता हूँ जैसे कि डिपलोमा फेश्टियर में मेरे पास एक सब्जेक्ट था फिजेक्स और दोस्तों मेरी फिजेक्स उतनी स्ट्रॉंग नहीं थी लेकिन जब मेरे फिजेक्स में पहली बार मुझे पता है मिरे जो फिर्स्ट था तीस में से 15 marks आये थे और दोस्तों मेरे लिए एक गुड़ अचीबमेंट था मतलब मैंने यह सोचा था कि मेरा टीस में से 15 नमबर लेकर आया हूँ पंदरा नंबर है क्योंकि मैं physics में expect यह कर रहा था कि मेरे 10 नंबर आएंगे या हो सकता है मैं सैसनल मैं physics में fail हो जाओ और भी subject और सभी subject में दोस्तों में जादा अच्छी नंबर नहीं थे लेकिन दोस्तों वहां पर एक turning point था जो मेरा physics के एक सर थे उन्होंने एक बात बोली थी मुझसे कि धनेस तुम कर सकते हो तुमारे अंदर वह capability है कि अगा तुम मेहनत करोगे तो तुम कर सकते हो बस वह बात दिल को लग गई थी उस दित बस यह लगा था कि यार अब करना है क अब अच्छे से बढ़ाई करनी है वहां पर दोस्तों मैंने जो पढ़ना स्टार्ट किया वह कैसे किया देखो सबसे पहरे तो मैं regular college जाता था मतलब ऐसा नहीं है कि मैं चुट्टी करता था और ऐसा भी नहीं है कि 100% में अटेंस थी मैं इतना भी regular नहीं था और ऐसा भी द अगर देखो टीचर के नोट्स हैं बहुत जादा इंपूडेंट होते हैं कि आसमें टीचर आपको किस तरह से पढ़ा रहा है वह बंदा बहुत जादा इंपूडेंट रखता है अगर देखो टीचर ने आज कोई चीज पढ़ाई वह आप घर जाकर आप पढ़ लीजिए वहांपर दोसतो हो सकता है आपको कोई ड दो तो दूसरी जाऑ आप टीचर से कर सकते हो टीचर से पूछ सकते हो यार यह चीजन मुझे समझ में नहीं आ रही है यहांज Southwest मेर नोट्स को वर्छ सब्च होती हैं सब्चों आब होते हैं लेकिन जैसे अब mechanical में हो तो आपको strength of material है, machine design है, philode machinery है, mechanics की book है, बहुत सारी books ऐसी होती हैं जो आपको खरीद लेनी चाहिए, तो वो books मैंने खरीदी थी, उन books को मैंने लगाया था, उन books से भी मैं पढ़ा हूँ, और दोस्तों paper देने, एक paper से पहले बहुत जादा यह होता है कि आप किस तरह से पढ़ते हो, तो जब paper होता था जैसे कि board exam होते हैं, एक semester हो गया, फिर आपके दोस्तों paper होंगे, मतलब एक semester के paper होंगे, तो वो आप एक तरह से board consider कर सकते हो, तो मैं क्या करता था, मैं हर subject के question bank बनाता था, मुझे लिख लेता था, मैं एक paper, मतलब एक subject के आप मालेजिए, पचास साइट question हो गए, कि मुझे इतने question कबर करने अच्छी तरह से, वैसे तो और भी पढ़ना है, लेकिन ये question ऐसे है, वो मुझे अच्छी से cover करने, अब वो question मैं कहां से लिखता था, वो मैं आपको बता देता हूँ, आप अगर पढ़ रहे हो ना, तो आप previous year paper ले आए, जैसे कि अगर आपके पास, जैसे first year में subject होता है, अगर आप diploma में हो तो physics होता है, second year में strength of material होते हैं, या fluid machinery होते हैं, मतलब इनके previous year paper आपको market में available है, तो आप इनके previous year paper लेके आए, अगर आप diploma कर रहे हो, और आप यह देखे कि इस subject में से कौन-कौन से question मतलब previous year में पूछे जाते हैं, कौन-कौन से question repeat होते हैं, और जो आपके teacher हैं, आपके teacher भी आपको बताते हैं कि यार यह important question है, तो उनकी आप एक question rank बना लीजिए, मतलब आप 3-4 page लीजिए अलग से, और वहाँ पर आपको लिख लीजिए कि यह question आपको कबर करने हैं, अब आपको पता चलिए कि question आपको कहां से आपको question लिका लने हैं, previous year के paper में जितने भी question है उस subject related सारे question पढ़ने हैं आपको, साथ में जो teacher ने notes दिये हैं, वो notes को अच्छे से करना है, और अगर आप extra करना चाहते हो तो आप book से पढ़ सकते हो, नहीं तो आप इतना करके भी diploma में अच्छा कासा score कर सकते हो, आपको देखो मैंने book से पढ़ा था, लेकिन दोस्तो आप book से नहीं पढ़ना चाहते हो, तो मैं आप कंबल सारी नहीं कह रहा आप से कि आप भी book से पढ़ो, आप क्या कर सकते हो, जिस भी subject को पढ़ रहे हो, teacher के notes, अगर teacher ने अच्छे से prepare कराई है notes तो, और incomplete notes हैं तो भाई फिर आपको book से पढ़ना पढ़ेगा, और दोस्तो एक चीज बता देता हूँ, मैं आपको बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, जो diploma में पढ़ते हैं वो या तो previous year paper यह पढ़ते हैं, या notes पढ़ते हैं, लेकिन दोस्तो आप diploma में पास हो जाओगे, लेकिन आपको government point of view से पढ़ रहे होना, तो आपको book बगेरा खरीद लेनी चाहिए, अगर मैं diploma 3 साल का होता है, 6 semester होते हैं, अगर मैं 6 semester की बात करूँ, तो कम से कम 7-8 book ऐसी होती है, 6 semester की, maximum 10 book, जो आपको important होती है, मतलब मैंने दोस्तो टोटल डिबलोवर में 8 book खरीदी हुई है, जैसे मैं mechanical से हूँ, मैंने stand of material खरीदी है, fluid mechanics खरीदी थी, और दोस्तो machine design खरीदी थी, thermodynamics की book खरीदी थी, तो यह book आप खरीद लीजिए, अगर आप, मतलब आप कैसे खरीद होगे, अगर आप electrical हो तो भाई मुझे नहीं पता कि electrical की important book कौन सी है, आप अपने senior से discuss कर सकते हो, जो intelligent है, जो की topper है, या आप अपने जो आपके faculty members हैं, जो की आपको हर इंसान का एक favorite faculty member तो होता है, कॉलेज के अंदर अपनी first year में, second year में, हर year में होता है, हर semester में होता है, तो उस teacher से पूछ लीजिए, कि sir आपने, आप अज teacher को तो सब experience है, sir आपने diploma किया है था, या आपने BIDAC की थी जो भी किया है, या आप यह पताईए, कौन-कौन सी book मुझे खरीदनी चाहिए, तीनो साल की, मतलब कौन-कौन सी चीजें हैं, जो मुझे book से पढ़नी है, कौन सी चीजें मुझे note से पढ़नी है, और मुझे previous year paper लगाना है, लेकर सिर्फ previous year paper नहीं लगाना, मतलब कहना समझीए, बहुत सारी बच्चे डिप्लॉमा के अंदर क्या करते हैं, सिर्फ previous year paper लगा लेते हैं, वो पास हो जाते हैं, मुझे भी पता है, अगर आप previous year paper लगाओगे, पास हो जाओगे, डिप्लॉमा में एक चीज और, आपने सुना हुआ कि percentage matter नहीं करती, यार अगर आप 75% ला रहे हो, तो बहुत है, आपको 85% लाने की जवहत नहीं है, लेकिन अगर आप government job करने जाओगे न, वहाँ पर ये 75, 85 का मतलब नहीं है, वहाँ पर अगर आपकी 70% है, तो काफी है, लेकिन आपके concept क्लियर नहीं है, और दोस्तों अगर आप concept diploma में क्लियर कर लोगे, तो आपकी percentage तो already diploma में बढ़ जाएगी न, तो फिर आप government exam को आसानी से crack कर पाऊगे, और दोस्तों मैंने diploma में अच्छे से जो मेरे सारे concept थे, वो मैंने क्लियर किये थे, और उसी की चलते दोस्तों, अभी मैंने BTEC भी complete किया है, और मैंने दोस्तों आपर ये screenshot देखिए, मैं अभी exam के बारे में हम बाद में बात करेंगे, इसका दोस्तों मैंने pre exam निकाला है, अब देख सकते हो, मेरा CBT 1 था, जो की qualify हुआ है, अभी जो सो written exam है, जब मेरा return हो जाएगा, उसके बारे में इस exam के बारे में बात करूँगा, कि कौन सा paper है जो मैंने निकाला है, तो दोस्तों यहां पर बस मैं यही कहना चाहरा हूँ, कि अगर आप government job लेना चाहते हो, तो diploma अच्छे से करिए, diploma notes के साथ पढ़िए, teacher के notes बहुत ज़्यादा जरूरी है, और notes अच्छी handwriting में और proper notebook में बनाईए, और दोस्तों ऐसा नहीं है कि blue pen से आप question भी लिखे हो, black pen से pen, मतलब आपकी copy भी ऐसी होनी चाहिए, जो अच्छे notes होनी चाहिए, मतलब writing खराब को matter नहीं करता, लेकिन आपने, मैं आपकी लिखने की writing की बात नहीं कर रहा, लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे होने हैं, उनको pen की कोई difference ही नहीं पता, मतलब notes बना दिये, उल्टे सीधी लिख दिये, फरक नहीं भाई, वो notes कुछ subject के notes, खास नहीं है, कि मतलब कोई रामबार नहीं है, कि यार ऐसे करोगे तो pass, मतलब top कर लोगे, या ऐसे करोगे तो अच्छी percentage आ जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है, बस रही है कि notes को teacher के notes को अच्छे से बनाईए, proper notes को maintain करिए, previous year paper को लगाईए, और book जरूर खरीद लीजिए उन subject की, जो subject government point of view से important है, उसके लिए दोस्तों, आपको अपने teacher से बात करनी होगी, कि आपके लिए कौन-कौन से subject important है, क्योंकि अगर आप first year में है, तो आपको नहीं पता होंगे, या second year में है तो आपको नहीं पता होंगे, फिर आपको ज़्यादा जलुवत यह है, कि आप अपनी technical skill पर ध्यान दो, technical skill पर लाए कि दोस्तों, आप software सीखने पर ध्यान दो, आप software लाए, कैटिया वगरा पढ़ो लेगे लिए अगर आपका target government job निकालना, फिर दोस्तों, आपको अच्छे से पढ़ाई करनी होगे diploma के अंदर, आपको notes से पढ़ना है, book से भी पढ़ना है, previous year paper भी लगाने है, और जब आप diploma final year में आ जाओ, तो आप दोस्तो book भी खरीद के लाओ, completion की बो, मैं दोस्तों एक video में अल्रेडी पहले discuss कर चुका हूँ, साथो दिन पढ़ता था, ऐसा था किसी दिन, मतलब मेरा सुमा का प्लान होता था कि मैं तीन बजे उठके पढ़ता था, या साम को दोस्तों अगर मैं पढ़ रहाँ छे बजे से क्योंकि जो college है, वो दस से चार college होती है, तो अगर तुम 6 से पढ़ दो, तो 10 बजे तक पढ़ लो 6 से 10, आप 4 गंटे में दोस्तों पूरा revise कर लोगे, और पिछला भी revise कर लोगे, अगर आप सिर्फ exam टाइम पढ़ोगे, तो सिर्फ pass like number आएंगे, तो दोस्तों आपको अच्छे से concept clear करने हैं, तो डेली पढ़िये, थोड़ा थोड़ा पढ़िये, दो दो गंटे पढ़िये, चार गंटे भी पढ़ना जादा जरूरी नहीं है, दो दो गंटे ही पढ़िये डेली, लेकिन consistency के साथ पढ़िये, वही चीजह मैंने apply की थी, और जिसकी बज़े से मेरे अच्छा स्कूर आया था diploma के अंदर, I hope दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, कुछ informative लगा होगा, वीडियो अच्छी लगी है, diploma से related कोई doubt है, आप comment section में नीचे बताइए, मैं reply जरूर करूँगा, I hope दोस्तों आपके सारे doubt के लिए हो गए होंगे, bye bye take care दोस्तों आपसे मुलाकात होगी किसी next वीडियो में,